नमस्कार दोस्तों मैं अंजली मिश्रास आप सभी का स्वागत करती हूं अपने यूट्यूब चैनल चटोरु की रस्तोई में सो फ्रेंड्स आज मैंने ऐसी रेसिपी बनाई है जिसके बीना उत्तर भारतियों का विकेंड अधूरा माना जाता है तो चलिए छटपट इसे बनाने की विधी देख लेते हैं पकोड़ा बनाने के लिए हमें चाहिए 100 ग्राम बेसन यानि की ग्राम फ्लोर और एक चोथाई मिठा सोड़ा यानि की बेकिंग पाउडर और साथ ही साथ हम डालेंगे आधा चमच जीरा आधा चमच या तो एक चोथाई आप डाल सकते हैं हल्दी पाउडर एक चोथाई मिठ्ची पाउडर चलिए अब हम इसे पानी में डालकर अच्छी तरह से इसका गोल बना लेंगे क्योंकि हम इसके पकोड़े बनाने वाले हैं ये देखिए इस तरह से मैंने से फेंट लिया है इन सब भी को अब हम स्वात की अनुसार इसके अंदर नमक मिलाएंगे अब नमक मिलाने के बाद इससे अच्छी तरह से फेंट लिजिए और अगर आपको लगता है कि ये ज़्यादा सूखा है तो थोड़ा सा पानी मिलाएंगे इस ज़्यादा मत मिलाएंगा कि ये कहीं आपको जो पकोड़ा है वो एकदम पतला हो जाएगा और बनने में काफी तकलीफ हो जाएगे देखिए इस तरह से चलिए अब हमारा ये बेटर तयार हो चुका है तो अब हम कड़ी का बेटर तयार कर लेते हैं कड़ी का बेटर तयार करने के लिए यानि कि उसका घोल तयार करने के लिए हमें चाहिए ठीक उसी प्रकार 100 ग्राम बेशन अब हम कम से कम इसमें तीन से चार कप पानी एड़ करेंगे ताकि इसका जो घोल है वो पतला रहे हैं और इसी अच्छी तरह से फैंट लीजिए ताकि इसके जो लंब्स हैं जो गुठलिया हैं वो सब एक हो जाएं तो देख सकते हैं आपकी कड़ी का बेटर किस तरह से मैंने तयार कर लिया है अब एक पैन को गरम करना है यानि की कड़ाई को गरम करना है देख सकते हैं कि हमारा जो तेल है वो अच्छी तरह से गर्म हो चुका है तो अब हम पकोड़े निकाल लेंगे दोस्तों ये जो मेरा बैटर ने थोड़ा सा पतला हो गया है तो आप अपना बैटर बनाते वे थोड़ा ध्यान दीचिए देख रहे हैं इस तरह से थोड़ा थोड़ा उंगली की अपने सहायता से या आप चाहें तो चमच की सहायता से आप पकोड़े जो हैं निकाल सकते हैं हमारे साइड यानि की उत्तर भारत में इसे ज्यादा करके फुलावरी के नाम से जाना जाता है अब आपके यहां क्या जाना जाता है उसके साब से नाम दीजिए देख सकते एक तरफ से हमारा जो यह पकोड़ा है अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है गोल्डन ब्राउन क देखिए हो चुका है अब हम इसे चम्मच की सहायता से आराम से धीरे धीरे आसानी से से पलट देंगे ऐसे बारी बारी से हरे को में पलटना है कि फ्रेंड्स मैंने तेल इसमें मैंने बहुत ही कम लिया है क्योंकि मैं नहीं चाहती कि तेल जो है वेस्ट हो आप अपने हिसा जाथा तेल भी इसमें अड़ कर सकते हैं ह। त सो देख सकते हैं किस तरह से दोनों तरफ से हमारी यो पकोडे हैं ट्राइ हो रहे हैं अब हमारे पकोड़ए जो हैं लगबग फ्राइव शुके हैं तो इसे हम अच्छे तरह से छान लेंगे यह देखिए अब मैंने इसे अच्छे से निकाल के एक अलग कटोरी में रख लिया है इसी तरह से हमें बाकी बैटर्स का भी पकोड़ा तल कर निकाल लेना है इसे ही करके सारे पकोड़े तल के निकाल लेना है अब एक कड़ाई में हम तेल को गर्म करके उसके अंदर डालेंगे लगभग एक चोथाई मेति का दाना, एक चोथाई धन्या, एक चोथाई डालेंगे हम राई और जीरा अब इसे अच्छे तरह से भून लेंगे देख रहे हैं आप सभी अब इसमें डालेंगे हम कड़ी पत्ता और हरी मिर्च साथ ही साथ डालेंगे तीन से चार लाल सुखी मिर्च और अच्छी तरह से भून लेंगे अब ये देखिए मैंने इमली का पल्प तयार कर रखा है प्यूरी उसमें एक चम्मच या अधा चम्मच आप हल्दी पाउडर और मिर्शी पाउडर मिलाकर एक कर लीजिए अच्छी तरह से इसका पेश्ट तयार कर लीजिए आप आप चाहो तो इमली के जगण निम्बू के रसका भी व्योग कर सकते हो अब हम इस तड़के में डालेंगे एक चम्मच लशन देख सकते हैं मैंने यहां पे कुटा हुआ एक चम्मच लशन डाला है और इसे हलके से भून लेंगे भून के हो चुका है तो अब हम इसमें जो इमली और हल्दी और मिर्ची का जो पेश्ट था उसे एड़ कर देंगे और अच्छी तरह से इसे भून लेंगे देख सकते हैं आप कम से कम आप सभी को एक मिनट तो इसे भूनना ही पड़ेगा वरना आपकी जो हल्दी है वो कच्छी रह जाएगी देख सकते हैं यह हमारा जो मसाला है भून चुका है अब चलिए इस घोल को जो कि हमने पहले ही बना लिया था इसे हम आराम से धीरे से इसमें एड़ कर देंगे अब इसे हल्की आच पे धीरे धीरे से चलाते हुए मिलाना है यह ध्यान रखना है टाइम टाइम पे से चलाते रहिए वरना इसके अंदर बुठ्रियां आ जाएंगी अब हम स्वात के अनुसार नमक एड़ कर देंगे देख सकते हैं दोस्तों कि हमारा जो हमारी जो यह कड़ी है वो किस तरह से गाड़ी होने सुरु हो गई है अब इसे धक कर पकाएंगे कम से कम पांच मिनट जब तक इसका उबाल ना आ जाएंगे पांच मिनट हो चुके हैं उबाल भी आ चुकी है इसे अच्छे से आसानी से आप इसे घुमा कर मिक्स कर लिजिए देख सकते हैं आप दो मिनट उसे इसे धक कर रखने के बाल आप इसके अंदर धन्या एड़ कर सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग अब हम क्योंकि हमारी कड़ी तयार हो चुकी है फ्लेम बंद करके इसके अंदर जो पकोड़े बनाये थे उसे मिला रहेंगे इस तरह से यह देखिए हमारी कड़ी पकोड़ा राइस रेसिपी इस तरह से तयार हो चुकी है और मैंने इस तरह से प्रेजेंट किया है आप भी बनाएए विकेंड पे और खाईए खिलाएए मैं वापस से लोटूंगी अपने एक नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए रेखिए था के लोटूंगीज्ग टतन हमारी विकेंड़ा कवान